Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं नीलम। आज हम बनाएंगे पत्ता गोभी और शिमला मिर्च की सब्जी। ये बिना प्याज लहसुन की होगी, तो आप इसे बहुत ही आसानी से किसी भी व्रत या festival में बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसको किस तरह से बनाते हैं। ये एक किलो का पत्ता गोभी था जिसको मैंने हाफ कर लिया है और इसके बाद में मैं इसके दो पोर्शन कर दूंगी। इस तरह से इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लीजिए और इसके बाद में हम इसको बारीक बारीक, मतलब बहुत ज़्यादा बारीक नहीं, पर हाँ बारीक बारीक काटेंगे इस तरह से। तो इस तरह से आप इसको काटते जाइए, बहुत ही इजी है। तो देखिए अभी मैंने इसको इस तरह से काट लिया, मैं आपको दिखा देती हूँ। तो जितना भी पत्ता गोभी है हमको सारा इसी तरह से काट लेना है। तो मैंने देखिए पूरा पत्ता गोभी काट लिया है और इसको अभी मैं पानी में डालकर रख देती हूँ। दो तीन पानी से पहले धो लेना है, फिर रख देना है। अब एक बड़े साइज़ का आलू लिया है, साथ में एक बड़े साइज़ की capcicum ली है जिसको शिमला मिर्च बोलते हैं। capcicum के बीज के जो बीजे रहते हैं वो पूरे निकाल देना है, क्योंकि बीजे से इसका स्वाद सब्जी का ख़राब हो जाएगा। और इसको अभी हम मोटा मोटा capcicum को काट लेंगे। इस तरह से मोटा मोटा काट लीजिए इसको। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो देखिए मैंने capcicum भी काट ली है, इसको भी मैं इसी तरह से एक बर्तन में डाल देती हूँ जिसमें पानी में मैंने पत्ता गोभी डाल के रखा है और आलू को भी मैं इसमें ही डाल देती हूँ। आलू को मैं बाद में काटूंगी। अब सबसे पहले गैस ऑन करके कढ़ाई रख दी है, इसमें हम डाल देंगे तेल। तो इसमें मैंने डाला है तीन टेबल स्पून ऑयल। अब जब हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे जीरा। तो ये गया आधी छोटी चम्मच भर के जीरा डाला है मैंने। और जीरा जब अच्छे से तड़क जाए तभी मैं इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल दूंगी। और जो मैंने आलू काटे हुए थे, ये देखिए इस तरह से आलू काटे थे, उसको भी मैं डाल देती हूँ। और कुछ सेकंड के लिए आलू को हम ऑयल में अच्छे से चला लेंगे। इससे क्या होगा, पत्ता गोभी तो पत्ता पत्ता रहता है, जल्दी गल जाता है, आलू नहीं गलते। तो अगर आप इस तरह से कर लेंगे ना तो आलू आपके झट से गल जाएंगे। तो बहुत ज़्यादा नहीं कुक करना है, नहीं तो इसके आलू के ऊपर एक मोटा सा क्रस्ट आ जाएगा, वो अच्छा नहीं लगेगा। हल्के से बस हमको तेल में कलहार लेना है। और अब हम इसमें पानी में से निकाल कर पत्ता गोभी और शिमला मिर्च इसमें डाल देंगे। तो देखिए अभी मैं इसमें पूरा पत्ता गोभी और शिमला मिर्च डाल देती हूँ। बहुत ही सिंपल सी recipe है जो झटपट से बन जाती है। और इसको अभी हम गैस को हाई करेंगे और इसको अभी हम कुछ सेकंड के लिए चलाएंगे।
ताकि ये जो फूली हुई सब्ज़ी है ना, ये गर्म होने से थोड़ी सी श्रिंक हो जाएगी। तो इस तरह से मैं इसको चला लेती हूँ अच्छे से। और ये स्लो गैस पर इसकी कुकिंग होगी और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि ये सब्ज़ी ऑलरेडी पानी खूब सारा छोड़ेगी, उसी में ये कुक हो जाएगी। तो चलिए अब हम मसाले डाल लेते हैं। सबसे पहले इसमें जाएगी हल्दी पाउडर। तो ये मैंने डाला है आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। इसके बाद में इसमें जाएगी लाल मिर्च। आधी छोटी चम्मच से थोड़ी सी ज़्यादा डाली है मैंने लाल मिर्च। एक छोटी चम्मच भर के धनिया और इसमें जाएगा गरम मसाला आधी छोटी चम्मच। और इसके बाद में हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार क्वांटिटी के हिसाब से जितनी सब्ज़ी है उस हिसाब से डाल लीजिए और इसको अब हम चला देंगे। देखिए इसमें कितना पानी ऑलरेडी हो चुका है और अभी ये नमक के कांटेक्ट में जब सब्ज़ी आएगी तो और पानी इसमें छोड़े, छोड़ेगी ये। तो अब गैस का फ्लेम करेंगे स्लो। पहले इसको अच्छे से चला दीजिए क्योंकि ये फूली हुई सब्ज़ी है ना, जैसे जैसे गर्म होगी वैसे वैसे ही थोड़ा हो जाएगा। और इसको अब हम ढक्कन से ढक देंगे और इसको अब हम खोलेंगे दो से तीन मिनट बाद। तो दो से तीन मिनट हो गए हैं और इसको अब हम चलाएंगे और फिर हम इसको जब तक ये हो नहीं जाती है तब तक हम इसको कुक करेंगे। इसका पानी पूरा सूख जाना चाहिए, पत्ता गोभी गल जाना चाहिए, आलू गल जाना चाहिए। तो अब इसे ढक देंगे छः से सात मिनट के लिए। बीच बीच में मैं कई बार इसको खोलकर चेक करूँगी। तो मैंने बीच में देखिए अभी ढक्कन खोल रही हूँ, पर मैं बीच में मैंने दो तीन बार इसको चेक किया था क्योंकि सब्ज़ी कोई भी जलना नहीं चाहिए, नीचे से लगना नहीं चाहिए। तो अब हम इसको एक बार अच्छे से चला देते हैं और फिर हम चेक करेंगे इसके आलू हो गए कि नहीं। पत्ता गोभी तो झट से हो जाता है। ये देखिए आलू भी कुक हो चुके हैं, आलू अच्छे से कुक हो गए, मतलब ये सब्ज़ी तैयार हो गई है। लेकिन अभी हम गैस को हाई करेंगे और इसको थोड़ा सा कलहार लेंगे। पास से देखिए कितना अच्छा एक कलर आया है। तो चलिए अब हम इसको गैस को हाई करके इसको अच्छे से कलहार लेते हैं थोड़ी देर के लिए। तो इस तरह से आप इसको कलहार लीजिए, जितना कलहारेंगे उतनी पत्ता गोभी और कैप्सिकम की सब्जी में खुशबू आएगी। चलिए बंद कर देते हैं गैस और इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। कैसी लगी रेसिपी comment करके बताइए, अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। आप इसको रोटी, पूड़ी, पराठा, दाल चावल किसी के भी साथ खाएं, ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है।
तो देखिए अभी पास से भी देख लीजिए, थी ना मज़ेदार रेसिपी, झटपट से बन गई, बिना प्याज लहसुन की है। आप किसी भी व्रत और फेस्टिवल में इसको बना सकते हैं। तो अब मैं आपसे मिलूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में अपनी एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.